Hi friends and how are you doing today as you know that I am coming up with the latest QCards of this time with you अब तक्रीबन हमने 6,7,10 ने QCards कर ली हैं क्योंकि 6 के ने वीडियोस अपलोड हो चुके हैं 3-4 के वीडियोस तो अल्रेडी अपलोडेर थे दो QCards वीडियो में मैं आपको और बताने जा रहा हूं दियान से सुनियेगा इन दोनो QCards को बहुत easy इनके sample answers आपके साथ already available हैं और इन वीडियोस को आपको कैसे डूणना है ये भी मैं आपको बताऊंगा एक QCard जो आपसे तक्रीबने एक सार पहले पूछा जा रहा था ये QCard दुबारा से पूछा जाएगा और यही पर मैं आपको इस वीडियो का लिंक दे रहा हूं आप दे सेम डाइम इसी वीडियो के description में आपको इसका लिंक मिलेगा नहीं तो कभी भी आप keyword के साथ जब भी कोई QCard सर्च करते हैं वो मेरा QCard आपको जरूर नजर आ जाता है तो आपको यहां पर यह thumbnail नजर आने वाला है Talk about a house that caught your attention और यह same QCard आपका sample बन जाएगा जो आने वाले दिनों में आपसे QCard पूछा जाएगा Talk about a house you visited and liked मतलब आपने एक गर देखा आपने विजिट किया और आपको वो बहुत अच्छा लगा गूम गमागर यह dream house QCard ही है आप किसी भी QCard का answer कर सकते हैं house related अगर आपके पास basic 4-5 चीज़ें हैं बताने के लिए और मेरा हर एक वीडियो एक storyline के साथ होता है ताकि आप वो सारी चीज़ को पहले एक बाच्छे से visualize कर पाएं ताकि उसके बाद आप fluently अपनी speech दे सकें for two minutes दूसरा QCard जो आप से पूछा जा सकता है वो है about inspiration, talk about a time when someone inspired you to do something यह recent QCards में भी था यह QCard का आगे आने वाले दिनों में भी पूछा जानाता है क्योंकि यह list से बाहर नहीं जा रहा है ऐसे और भी बहुत सारे QCards हैं जो 2022 की list September, December वाले continue करेंगे लेकिन आने वाले दिनों में और भी नए QCards मैं आपके साथ Monday या Tuesday को लाइव होके शेयर करूँगा तिल देन आप जुड़े रहिए इसी चैनल के साथ मैं रमदीप सिंग अभी कहता हूँ आपको अलविदा जल्दी मिलते हैं